आज हम सीखेंगे हमरे पास यह जो कुछ SOP package का IC है इसको हम कैसे बेटत तरीके से PCB में से disolder कर सकते हैं यह जो पहला IC है इसको हम hot air gun के मदद से PCB में से disolder करेंगे तो हम hot air gun का जो heat है उसको 350 degree Celsius और जो air का flow है उसको medium पर रखेंगे और heating के time में oxide formation को reduce करने के लिए हम IC का सारे पीन में हलका करके एक flux का layer चरा देंगे जब आप hot air gun से heat दोगे तब आपको एक चीज़ धियान में रखना है जब तक आप IC का सारे पीन को एक साथ heat नहीं दोगे तब तक IC popper तरीके से PCB में से deal solder नहीं होगा तो आपको कोशिच एही रखना है कि IC का सारे पीन है सारे पीन को एक साथ मेल्ट करो अब देख पार हो हम IC का सारे पीन है सारे पीन को एक साथ heat दे रहे हैं तो IC हमारा कितना इजी तरीके से PCB में से disorder हो गया है अभी यह जो दूसरा IC है इसको हम एक डिफरेंट तरीके से PCB में से disorder करेंगे अगर आपके पास कोई होटर का नहीं है सिप soldering iron है तो आप सिप soldering iron को use करके कैसे IC को remove करें वही वाला process हम एवाला step में दिखाएंगे तो पहले हम IC का सारे pin में एक स्टागर के solder दे देंगे तो इसमें क्या होगा हम iron के मदद से ही दो साइट का जो solder होगा access solder उसको हम एक सत हीट कर पाएंगे जब IC का दो साइट का जो solder एक सत हीट हो जाएगा तब IC हमारा निकलने में बहुत easy होगा अब देख पार हो हमारा यह जो दूसरा IC है यह भी कितना easy तरीके से PCB में से disorder हो गया है अभी आपको इस चैनल में continuous तरी electronics related वीडियो देखने को मिलेगा तो आप comment box में साज़ेश भी कर सकते हो कि आप कौन सा topic का वीडियो देखना चाहते हो तो ठीक है मिलते हैं next वीडियो में